हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में जहां बात करते हैं इलेक्ट्रोनिक्स की तो प्रीविएस वीडियो में हमने अल्रेडी देखा है सेमिकन्टर थोड़ा सा स्टार्ट किया है इंट्रोड्यूस किया है और यह जो बेसिक आप डाइग्राम देख रही तो मने देखा है कि मेटल्स के लिए ठीट के लिए वइलें में आप और यह गर्लेते हैं सेमिकन्टर के लिए क्रेज़ें स्क्रिट यह की च्टार्गाइस यह जहिए इस भी बढ़ाता हूं एंट एसे जो लिए रहता हो दर्यक्ट्रोन் यह उनको इंसुलेक्टर बोला गया तो अभी हमारा जो मेन टॉपिक है वो सेमी कंड़क्टर तो अब यह जो आप डाइग्राम देख रहे हैं यहां पर बस आपको इतना पता चल रहा है कि यह मेटल है सेमी कंड़क्टर इंसुलेक्टर है इस तरह से हम बाइफरकेट कर सकते हैं इस टाइप के डाइग्राम से यह बैंड डाइग्राम है बट और भी अधर प्रोपर्टी होती है सेमी कंड़क्टर के वह हम इस डाइग्राम से पता नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए हमें चाहिए एक डाइग्राम में क्या होता है और इस डाइग्राम को बोलते हैं बै देखेंगे कि डाइग्राब क्या है और इसके बारे में हर बारी को जानेंगे तो उसके पहले हम आटम से चालू करते हैं कि सब्सक्राइटम है ठीक है तो यह अटम का Potential Energy क्या होगा यह हमें पता करना है तो potential energy हमें पता है क्यों built okay क्यों 이 क्यूटु वाइब यह potential energy होता चलेंच embargo अब यह कुछ force औल्यक्राइड एक दम पास हो सपोधन हो इसे कुछ पर आग जा रहा हूं तो मैं इसी एक्सिस पर बना रहा हूं तो तो शपोज मैं सब्सक्राइबार ईयरा यह एक्सिस मेरेबार टो यह अगर दाट पर है यहाँ अगड़क जेरो है तो यहां पर रगड़ जीरो है यह इनफिनाइट तरफ जाएगा तो यहां पर कुछ माइनस इंफिनाइट की तरफ जाएगा और जैसे यह मैं आर बड़ा करते जाओंगा वैसे वैसे क्या होगा यह जीरो की तरफ जाएगा तो इसका जो पोटेंशल एनर्जी का कर वे कुछ ऐसा आता है यह दोनों साइड आएगा तो यह एक्सिस है आपके आटम के नूक्लियस के रेंज का तो जैसे जैसे में आर बढ़ाते जाओंगा वैसे वैसे एनर्जी क्या होती जाएगी कम होते जाएगी और फाइनली जीरो पे जाके क्रिस्चल लेते हैं कोई भी सेमी कंडक्टर का तो उसमें क्या होता है वो लैटेस वहीड कली कह रहता है मतलब जो अब्स होती हैं यह सब्रहु हैद शाजाए हुए यही डिस्टेंस है और इसका जो डिस्टेंस है इंटिर्अ को यह होगा सबकानेंब्सेशल में दुक्श इसमें potential energy कैसे होगा यह इस तरह से फिर यह इस तरह से इस तरह से पिरियोडिकली वैरी करेगा यह पिरियोडिकली समझ लो वैरी करेगा यह potential energy है यह energy access है तो अब जब potential energy periodically हो रहा है किसी crystal में क्यों वैरी हो रहा है क्योंकि यह पिरियोडिकली सजाया गया है crystal में atoms को तो अब इसका motion कैसा होगा electrons का motion कैसा होगा तो यह जो motion of electron है न यह थोड़ा सा इसमें है ना quantum mechanics लगता है अब quantum mechanics वर्डी इतना भारी भर कम है कि सुनके डर लगता है तो डरने की ज़रूत नहीं है क्योंकि हम इस पे जादा पढ़ने वाले भी नहीं है हमारे काम का भी उतना नहीं है थोड़ा बहुत हम देखने वाले हैं क्यूंकि हमें एफ ब्लॉक थेके तो यह एफ ब्लॉक ने क्या बोला कि अगर आपका जो potential energy है वह periodically vary हो रहा है तो जो वब फंक्षन इसके रिलेक्टिट वह भी periodic ही होगा ओके फिर से सुनेंगे अगर आपका जो पोटेंशिल नर्जी है वो पिरियोडिकली वेरी हो रहा है तो जो वेव फंक्षन है वेव फंक्षन भी पेरियोडिक होगा वेव फंक्षन क्यों क्यों पिरियोडिक होगा क्योंकि उसके रिलेटेड जो प्रोबैबलीटी फ्रोबैबलीटी फ्ट रोभाइब इलएक टूबब्रोबेबिलीटि टॉम पर डिपेंड करती है कि यह इलेक्टरण यहां है अभी यहहाँ नहीं है या कहां पर है तो वो भींग् मुनेटि Л्हक्त कुछ अव मतल mówi तो यह periodically vary होगा तो इसको उन्होंने ऐसे दिया u of k into e to the power i k और r k dot r तो कोई भी r distance पे यह जो wave function है साई के wave function है ठीक है यह periodic होगा तो यह periodic कब होगा जब u of k यह periodic होगा तो u of k क्या है u of k of u k of r is equal to u k of r plus a मतलब हरे अब यह कहां से इसका मतलब क्या है यह periodic है मतलब कोई भी r distance पे इसकी जितनी value होगी r plus a पे भी उतनी होगी क्योंकि यह inter atomic space a है तो यह इसका एक periodic function हो गया और यह इसका साइ of k है इसको हम इस्ट्रोडिंगर wave equation में हम put करेंगे तो वो हमने क्या देखा था पिसले लेक्चर में देखा था हमने देल स्क्रोडिंगर आफ साइ इसके number of values हमें मिलेंगे तो इस ब्लॉक ने क्या बोला कि अगर potential variation वो periodic है तो यह जो energy eigen values हमें मिलेंगे वो भी क्या होंगे पिरियोडिक होंगे हर एक आइगन वैल्यू पिरियोडिक होगा तो अब यह जो साई है यहां से हम put करेंगे इस equation में और यहां पर भी put करेंगे और इसको पूरा solve किया mathematics है जो कि यहां पर बिल्कुल समझाने की ज़रूरत नहीं है तो यहां से उनको जो इनर्जी आइगन वैल्यूस मिले यह कुछ पिरियोडिक मिले तो यह कैसे मिले कि यहां पर सपोस्थ कि यह इनर्जी है और यह कि है तो यहां पर कुछ ऐसे मिले यह मैं बस simply डॉप कर रहा हूं थोड़ा सा गैप ले लेता है यहां पर यह इस साइड और similarly इस साइड लेफ साइड यार थोड़ा वीक है मेरा भी तो यह समझ लेना अब यहां पर कैसा होता है यहां पर इस तरह से और इस साइड भी इस तरह से ओके इसके ऊपर भी और भी वैल्यूस होंगे यहां पर भी ऐसे होगा और भी उपर बहुत सारे इनर्जी आइगन वैल्यूस होंगे और बट हर एक जो इनर्जी की वैल्यू होगी वो क्या होगे पीरियोडिक होगी तो यह यहां पर जीरो और इस इसको मैं बोलता हूं पाई बाई यह कहां से आया यह इंटर इंटर इटामिक स्पेस है कि इनुलरली यह जो दूसरी वाला आएगा सॉरी यह नहीं कि इसके पहले भी आएगा यहां पर तो यहां पर क्या आएगा डूपाई वाई एक सिमिलरली यहां पर माइनस पाई बाई यह और यहां पर यह थोड़ा बहुत उपर नीचे ह हो गया चलेगा माइनस तू पाइभाई एक तो अब यह कहां से आया पाइभाई एक तू पाइभाई और यह क्या है कि तो सर आपने समझा है नहीं कुछ भी तो के मैं अभी बताऊंगा आगे ठीक है और यहां बस इस बटिस नियाग्राम से मुझे एक चीज़ समझानी है कि यह जो के है वो रिसिप्रोकल है रिसिप्रोकल स्पेस है रिसिप्रोकल मतलब क्या हुआ कि क्या है इंट्र एो पाइग्रामिक फहीया में और उसको हुमारे पास पीरियोड इसको मैं analyze करूं तो बाकी सब भी सेम ही है क्योंकि यह पूरा जो ग्राफ दिख रहा है वह periodic ही है तो बाकी सब भी सेम ही होगा तो बस मैं इतना इसको reduced form में लेता हूं तो इसका जो reduced form है वो कुछ ऐसा आता है तो यह कि यहां से यह के और यह energy ओके तो यह ऊपर ऐसे और नीचे ऐसे तो यह reduced form में अब यह डेग्राम आपने देखा देखा हुआ लग रहा होगा ठीक है तो इसमें कैसा है हर एक जो की वैल्यू है अब के की भी discrete values होंगी ठीक है के की बहुत सारे सारे पॉइंट्स पर यह के नहीं होगा कुछ ऐसा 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 भी हो सकता है क्योंकि सारे अनर्जी वैल्यू डिफाइंड नहीं है बट वह कितने होंगे वह हम आगे के लेक्चेस में देखेंगे ठीक है अभी बस इसको मैं कंटिन्यूसली ड्रो कर रहा हूं ठीक है और आगे भी हम देखेंगे यह कंटिन्यूस ही रहता है क्योंकि यह नंबर आप पॉइंट्स नहीं बहुत जादा रहते हैं तो हम इसको एनलोगस ही मान सकते हैं तो अब यह जो माइनस पाई बाई यह इसको हम बोलते हैं फर्स ब इसको प्रिवियस आईडिया बस आपको दे रहा हूं आपको जादा कुस नहीं भी समझ में आ रहा हूं तो यह आगया हमारा डिद्यूस फ़र्म में इस तरह का डाग्राम तो इसी को बोलते हैं एक डाइग्राम ओके तो यह जो आपको इस्रुक्टर दिख रहा है यह टेक्ड करता है अगर इसी अगर आप इसी मैं ऊपर वाले सपोस्थ मैं यह जो ऊपर वाला इसको फोड़ा से शिंफट कर दूं तो यह क्या होगा यह जो मिन्मा है वह यहाँ पे होगा तो मैं हम इसको देखेंगे तो हम दोनों के एक साथ ड्रॉफ करता हूं यह तो हमारा इस वाला एं यह और होगे वहां और एक और क्या आता है इनक्ते Jersey 12 व्हाला कोई से कि यहां पे इसका मैक्सिमम् पॉइंग है और यहां पे इसका भी मैक्सिमम् फिर इभर से कर्व ऐसे जाएगा तो यह सना इसी हो गया और यह इसका की दोने अंतर क्या बहुत प्रक्त काम आता है बस थोड़ा सा समझेंगे इसको कि अगर सपोज यहां से अगर कि कुछ इलेक्ट्रों को ऊपर जाना है तो यहां पर क्या होगा कुछ कंजर्वेशन ओफ इनर्जी लगेगा तो क्या होगा एक फोटोन इसको अब्सर्व करना पड़ेगा सिमिलरली अगर यहां पर कुछ इलेक्ट्रों है ठीक है और अगर वह नीचे आ रहा है तो यह क्या करेगा इनर्जी रिलीज करेगा इन टर्म्स ओफ फोटोन तो मतलब लाइट निकालेगा यह ठीक है तो जैसे यह उपर से नीचे आया तो यह कंजर्वेशन ओफ इनर्जी कर दो जनाएगा यह उप्न सेमिकलवा अगर स्पोज यहां पर है और इसको अगर नीचे आना है यहां पर तो इसको क्या करना पड़ेगा कंज यहां पर क्या हो रहा है कूंसर वेशं我要 एनर्जी हो रही है तो यहाँ पे इसको इनर्जी से कारण क्या होता है हमारा होता है फोटोन डिली जो-क यह चान्सर्वेशन से और दूसरा गया होगा यह उग्रीष्टन क्या होता है इक सब्सक्राइब करने हंचर्वेशन आफ कारन क्या होता है फूनओन रिलीज होता है तो फूनोन रिलीज वहना मतलब क्या हुआ क्या है जो लैटिस वता है उस लैटिस में vibrations आते है इसप्रिंग टाइप के वइबरेशन साते हैं यह इस तरह से यह और इस तरह से तो ऐसा समझ लो यह बीच में कुछ स्प्रिंग्स लगे हुए तो यह स्प्रिंग्स वाइब्रेट करते हैं ठीक है उसके भी डिफरेंट टाइपस हैं कभी उपर जाते हैं कौन नीचे जाएगा इसमें भी धेर सारे टाइपस हैं तो उसके डिप में मैं नहीं जाओंगा तो इसलिए हम जेनरली ऑप्टो एलेक्ट्रोनिक्स जो है ऑप्टिकल जितने भी डिवाइसे वह सब डारेक्ट बैंड गैप से मिकर्नेक्टर की होते हैं नॉर्मल जो सिलिकन जर्मिनियम है जो जिसमें हम लाइप वगेरा से जादा कुछ नहीं करते हैं वह क्या होते हैं इन इसका मिनिमा है और यहां पर इसका मैक्सिमा है तो अगर यह पूरा मैं ऐसे ले लो तो यह क्या हो गया मेरा कंडक्शन मेंड सिमिलरली यह मेरा मैक्सिमा है और यहा पर इस तरह से इसका कुछ की अधिक वी होगा तो यह पूरा ऑल से यह पूरा यह आनोनगा से आपwent इसमें से diesem like कि इनर्जी इनजी ल्ल पर दिखता है और के लिवल पे कुछ कुछ नहीं देखता है तो अब यह है क्या यह हम अच्छे से जानेंगे तो क्या है कि यह हम देखते हैं तो यह जो के है कि इसको मैं बोलता हूं कि प्रोपर्गेशन वेक्टर कि और इलेक्ट्रोन कि वेफंक्शन कि यह कहां से बोला प्रोपपागेशन वेक्टर ओप रेक्ट्रोन वेक्ट्रोफ दंग llegó करता है ना अब तो प्रोपगेशन वेक्टर का मतलब क्या होगे तो मैं समझ में नहीं आया तो इसका यह वेक्टर क्वांटbang यह श्य two phi phi Das two shield lambda और लेंड़ी क्या है है वेवलेंट इस्ट लेज वेवलेंट ने बहुत है कि वेवलेंट्थ है हम जैसी साइन wie या कुछ ऐसे वेवलेंट मतलब कुछ स्ट्रिंग वेव या ऐसे जो होते हैं या constituents में जो waves होते हैं वो wavelength generally सबको पता था de brogley ने क्या बोला कि particles में भी कुछ wave functions है उसका भी वेव nature है तो वह वेव nature दे शकते हैं तो यह particles में जो वेव है उन्हें उनका wavelength कितना है वह दि ब् Tag चयाता है। इसलिहें इसे दिब लोगट लिएंट बोला जाता है तो इसका यहां अभैं हमें यह पता चलगा मतलब बहुत आसान हो क्योंकि हमें यूनिया चल गई अब यूनित पता चल गई तो आधी चीजे ऐसी maximum points के बीच में हम ले सकते हैं इसी को हम लेंडा बोलते हैं तो क्या है हमारे पास actually में one upon lambda है suppose तो one upon lambda का क्या मतलब है लेंडा क्या वेवलेंथ तो one upon lambda मतलब कि कोई भी unit length में कितने number of waves होंगे तो यह क्या है इसका मतलब क्या number of waves पर unit length कोई भी unit length में तो इसको क्या बोला गया इसको बोला गया है वेव नंबर सही बात है यह क्या बताता है number of waves बताता है पर यूनित लेंड तो इसको बोलेंगे वेव नंबर और इसी को अगर मैं यहां पर दिखने यह क्या अलग है यह क्या अलग है तो दोनों को मैं सिंबॉल सेम रख रहा हूं बट आपको डिफ्रेंस तो पता ही है दोनों के में क्या अंतर है तो इसको बोलते एंग्यूलर वेव नंबर बस इसको टूपाई से मल्टिप्लाई कर दिया तो यह फेज इन्फॉर्मेशन भी आपको दे देगा तो जेनरली यही हम यूज करते हैं अपने सेमिकनेक्टर डिवाइस या कोई भी डिवाइस फेजिक्स में अपने तो यह हो गया हमारे पास के स्पेस का डि आपने ऐगनलड बेरुतम बटाया हैं था तो यह फोनोन रिलीज करने पहले आपने अन्य प्लेक मोमेंटम कहां से अगया यहां पर तो अहां पर हम हुआ के इसना यह मोमेंटम वह तो यहां पर यहां है C तो अब इसका डारेक्ट रिएशन कैसे है मोमेंटम से तो यह सब्सक्राइब हमारे पास एक जो फर्मुला आता है मोमेंटम का पीज इकुल टू एच अपॉन लेमड़ा ठीक है यह कहां से आता है यह इस इकुल टू एच न्यू से आता है तो यह आप आप सबको पता है इनर्ड़ी इस इन्टू इन्यू है यह दो यह बीय टो प्लांगे आप देंगे या जो भी फ्रिकुंवेंशि मोगी सब्सक्राइब की उससे कुछ अनर्जी प्लेशी मम आइस खेलत के के यह फॉर्मुला निकाल सकते हो ठीके मास इन्टू पिक सकते यह तो यहान कि आप यहां से आप आजाएगा तो अब यह हमें पता है कि अब तो आपको वो बुक्स में जाएगा कोई ऐसा बहुत बड़ी ही चीज़े नहीं है तो अब यहां पे यह आपको पता है पीज एक्वल टो अब इसको मैं क्या करणूंगा बस क्षब से डिवाइट कर दूंगा एक अपय और यहां पर क्या होगा लेंड़ा पॉट अब यहां से सिंपल है हमारे पास क्या आजाएगा यह अपन क्या हो जाएगा एच बार ठीक है एच अपन टूपाई एच क्रोस या एच बार लिखते हैं और यह टूपाई अपन लेमडा उपर जाएगा ठीक है तो यह के तो यहां से आ जाता है मोमेंटम इस इकोल टू एच बार डॉट के यह वेक्टर में दोनों का डॉट प्रोड़क्त होता है तो आप यहां पर देख रहे हो यह जो क्या है कुछ चौंस्टेंट है वोके एच तो हमारा पास चौंस्टेंट है तो यह डिरेकली रिलेशन है मोमेंटम और इसका तो इस क्या बोलते हैं जो इसको हम बोलते हैं crystal momentum सब्सक्राइब मोमेंटम और क्रिश्चल मोमेंटम में क्या डिफरेंस है तो एक बहुत ही मस्त वाला डिफरेंस है वह हम देखेंगे बस तो अब यह क्रिस्चल मोमेंटम क्या होता है कि सपोज एक सेमी कंड़क्टर मैटेरियल या कोई भी यहां किस एक्जामपल के लिए मैटेरियल है उस में कुछ इलेक्ट्रॉंस है ठीक है अब उसको मैंने कुछ पोटेंशल प्रोवाइड किया बैटरी से तो इसका फोर्स हो जाएगा इंटू ए ठीक है यह कुछ फोर्स अप्लाई करेगा यहां पर ऐसे तो इलेक्ट्रॉंस क्या है वो इधर उधर मूव करेंगे ठीक है ऐसे ऐसे मतलब कुछ रैंडम मोशन एकदम से नहीं होगा बट जो भी मूवमेंट होगा जिस भी डारेक्शन में अभी अभी नहीं अभी उसके बारे में नहीं हम सोचेंगे तो अब यह जो फोर्स ऑन इलेक्ट्रॉं लगेगा फोर्स वो दो टाइप का लगेगा एक फोर्स एक्स्टर्णल ठीक है एक स्टर्नल फोर्स लग रहा है और यह क्या है internal forces यह बहुत complex है यह बहुत complex इसमें calculations करने पड़ेंगे कि अंदर तो बहुत सारे forces लगेंगे तो हर बार addition यह सब calculation करना बहुत मुश्किल है तो अब यह जो पी है यह जो पी हमने यहां से निकाला तो इसका मतलब क्या है कि यह जो momentum है electrons का यह crystal momentum है तो यह कुछ ऐसा momentum है ना as if की यह एक सिर्फ external field के कारण मूव हो रहा है ठीक है मतलब यह जो model किया गया है यह इतना strongly इतना अच्छे से model किया गया है इस यह जो आपके momentum को कि यह ऐसा हमें प्रतीत होता है ऐसा हमें लगता है कि यह सिर्फ external forces के कारण ही आ रहा हो ठीक है तो यह जू टू कि एक्स्टर्नल कि पोर्सेस है मतलब आपको अगर यह momentum पता है ना तो आपको यह internal force के बारे में सोचने की जरूरत ही नहीं है इसमें इंक्लूडेड ही है तो आपको बस external force के बारे में सोचने की जरूरत है तो आपको सही सही पूरा calculation मिल जाता है तो अब यहां से dp by dt क्या लिखते हैं dp by dt is equal to f external is equal to minus e upon minus ee okay actually हमारा क्या होना चाहिए था actually कुछ ऐसा होना चाहिए था ठीक है यह total f यानि की f external plus f internal ऐसा होना चाहिए था जो actual होता है बट यह momentum है वह इस तरह से model किया गया है इस तरह से उसकी value निकल के आती है कि हमें internal forces के सोऽ ने की ज़र्वत नहीं हुआ है वह directly external forces से हमें यह value इसकी तो यह इस तरह से कितनर अदीक को अच्छे से model किया गया कि eternal forces के में कोई जानकारी जानने की ज़रुत नहीं है बहुत अच्छे से model किया गया है तो यहih तो अब सर इस momentum का मैं क्या करूं तो यहां से जो आपको यह मिला है dp by dt is equal to f external यहां पे आप और अच्छे से solve करके न यह effective mass का formula निकाल सकते हैं तो effective mass is equal to one upon h bar square यह h bar है ठीक है या h cross बोल लो डेल के स्क्वाइर का inverse तो अब यह effective mass का formula जो यहीं से आया है ठीक है यह जो उपर के formula आपको दिख रहे है dp by dt यहीं से आया है इसी को solve करते हैं तो आया है मैं derivation अभी skip कर रहा हूं तो यह जो एम स्टार है वो क्या है एफेक्टिव कि मास क्या है यह यह फर्मुला है तो अब यह कहां से आया है यह आया है यह के डाइग्राम से परिखे तो अब अब पता चलना यह एक की का इंप्पर्टेंस क्या है यह एक क्या करता एक तो हमें प्रॉपर्टीज बताता है आप्टो directly उसका mobility और यह सब चीज़े हम निकाल सकते हैं तो हमने यह देखा था ना डिफ वेलोसिटी की फॉर्मुले में यह क्या देखा था वेलोसिटी इस इक्वल टू ईए बाई क्या है तो फॉर्म इस ऊच्वला प्रों सर्ण व हमने देखा था पोड़ील तूउ मास इम टू एक्स एक्सलेशन आगी है एक्स बाई k daily आ जब हमेलोसिटी लिखते है तो यह क्या हो जाता है एंको टो यह की इस सबीए कि तो ये टाव क्या ये टाव टिलाक्षरल्ट्शेशन टाइम में बत्छ सेमी इसको क्यों एक यह अगर आपको डिफ वेलोसिटी चाहिए तो आपको यह मास निकालना पड़ेगा और यह मास क्या है यह इफेक्टिव मास है तो इस तरह से यह देख सकते हैं कि एक डाइग्राम का कितना इसलिए एक डाइग्राम से हमें अप्टेलेक्ट्रोनिक्स प्रॉपर्टीज भी पता चलती है और यह मास यहां से निकलता है तो अगर आपको कुछ पी डाउट है तो प्लीज कमेंट में मुझे लिखके बदाए मैं उसको सौल करने की कोशिश करूंगा और भी हम नेक्स ले से और अभी तक आपने अगर इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कीजिए और ताकि आप और ऐसे ही अच्छे वीडियो देखते रहें तब तक के लिए पढ़ते रहें सी यू दिन गुडबाए